नमस्कार एक बार फिर आजे रूँ आपके सामने मैं एते इंद्र बदोलिया और अगर आपने हमारे यूटूब चैनल एसारा सुखनगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए आपके काम की कई सारी चीजाएं इस चैनल पर हैं आज का मामला पूरी तरह से पॉलिटिकल है और पॉलिटिकल नहीं है पूरा ड्रामा है और इस ड्रामे में आपको सब कुछ देखने को मिलेंगे बयान मिलेंगे अटपटे बयान मिलेंगे आशू मिलेंगे साहनबूतियां मिलेंगे और और भी बहुत कुछ मिलेगा तो दर् जबरी मैने का पहला दिन अशोक नंगर जिले में राजनेतिक रूप से बहुत उठक पठक वला रहा। उठल फुलत भरा भी रहा और पूरे प्रदेश में चर्चित भी रहा। क्योंकि मुगावली का बिधन सभा का उप्चुनाओ है और चर्चा अगर होना लाजमी है तो जिन मुद्दों को लेकर चर्चा हो रही है उन पर बात क्यों न करें हुआ है वो देखेंगे इस पूरी खबर में जिन चीजों को सामिल किया है उनको एक सिलसले बार तरीके के सा आपके साथ में लाते हैं दसल कहानी की सुरूबात करते हैं भारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस दोनों के द्वारा जो प्रत्यासियों की गोशना की गई उससे उसके बाद की बगावत बगावत के बाद रूठने मनाने का दौर इसके बाद एक दूसरे पर आरोप लग और इस पेज प्रमोकों की बैठक में मंच से जो कुछ आया है निकल कर वो बड़ा कमाल का है देखने वाला भी है हलाकि मीडिया को यहां उतनी देर के लिए अलाव नहीं किया था जितनी देर का यह मन्थन सामने निकल आया मगर सोशल मीडिया का जो दौर है ना वो किसी च बीजी पी का एक ऐसा मामला है जो उनको देखना थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा और कॉंग्रेस के लोगों के लिए भी अच्छी ख़बर नहीं है क्योंकि उनके जो नेता है ना सिंधिया उनको लेकर हम उनके बड़े नेताओं के बोल बचन बताएंगे आपको और जादन संसनी चीज रहेगी इसलिए आप मेरे साथ में आखरी तक जुड़े रहेए क्योंकि बहुत कुछ इस राजनेतिक ड्रामे में आपको आज देखने को मिलेगा तो सुरू बात करते हैं सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा भी प्रत्यासी की जो गोश्णा की गई थी उससे Congress Party ने प्रत्यासी की घोशना की ब्रजंदे आदब के तौर पर ब्रजंदे आदब की जैसे ही घोशना हुई तो शुरू में तो कोई बात नहीं हुई चीजें बहुत सामाने तौर पर ँएं के KP आदब बगावत कर सकते हैं मगर शुरू के एक और दो दिन ऐसी कोई चीज सामने नहीं आई और मामला ठंडे बस्ते में चला गया और जैसे ही बीजीपी की प्रत्यासी की गोशना हुई तो मामला एक दम बबंडर की तरह सामने आया BGP की प्रत्यासी 22 यादब की जो गोशना हुई थी उसका सही तरी से प्रचार प्रसारी नहीं हो पाया था कि मलकी सिंग ने बगावत के ऐसे जंडे बुलंद किये कि भोपाल तक के नेताओं को जो है कानों के आंगे मजीरे बजने शुरू हो गए दरसल मलकी सिंग ने अकेला जंड़ा बुलंद नहीं किया था बगावत का बलकि उन्होंने प्रभाज जैसे बड़े नेता के बारे में जो कुछ कहा वो सुर्खियां बन गई प्रदेश बरकी चुकि प्रदेश अद्यक्ष के साथ साथ पूरे पूरे पुराने प्रदेश अद्यक्ष हैं बरतमान में राश्टी उपाद्यक्ष हैं राश्वा के सांसद हैं और उनके बारे में अगर कोई ये कहा कि उन्होंने पैसे लेकर ये टिक्ट दिया है या भा कि छे तारीक तक जो है इस तरह की चलेंगे ये बात की चीज़े हैं बैरहाल उनके सुर जरूर बदले हैं और मलकी सिंग को यही रोपते हैं चलिए अगला मुद्दाइट डॉक्टर के पी सिंग यादब का के पी सिंग यादब का मामला भोपाल से सुरू हुआ इसलिए इस् पेज प्रमोकों की बैठक में बड़े तबज्यो दी गई उनका स्वागत किया गया उनके बारे में मंच से अच्छी अच्छी बात है की गई मुख मंत्री ने खुद उनका स्वागत किया और तो और बीजीपी के कोई आधे दरजन से थोड़े से कम मंत्री उस मंच पर बै बस अभी के लिए के पिया दब यहीं खतम कर देते हैं और एक दिन पहले बात के लिए चलते हैं बाददुरपर से शुरूबात करती हैं बाददुरपर में एक हेलिकॉप्टर उतरता है और भारती जिनता पार्टी को टगड़ी तक कर देने के दिए कॉंग्रेस के कोई ब कमनलाथ, सुरेश पचवरी, कांतिलाल भूरिया, अरुन यादब, अजै सींग, मापकन्य एकाद नाम में भूल गया हूँ वो बड़ा नाम था दीपक बावरिया का अब कॉंग्रेस के मुत्र मुझे चमा करें क्योंकि बरियता के हिसाब से में थोड़ा सा हिसाब कताब मे के लिए जा रहा है, दो बज़े अवाईयास से उतरते हैं, फूल माला है स्वागत होते हैं, चुकि सिंद्या जी फूल माला पहनती नहीं है, दूसरी लोगों का करा दिया हूनोंने, और यहां से निकलते हैं कोई 15-17 किलो मीटर का मामला है बीच का है नोंने, और यह काफल बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ा कि पूरा काफला ही 57 किलो मीटर में हुगा और पहुंचते पहुंचते लगबग 5 बज गए, अब मुझे यह समझ में नहीं आई है जितने पत्रकार यादिकारी लोग थे, यह इतने बड़े बड़े लोग हैं, सरकारें बनाती हैं, चलात हैं, क्या इनको यह पता नहीं था, कि तीन बजे के बाद नामांकन दर्ज नहीं होता, दाकिल नहीं होता, मगर नहीं साब, पूरा लाओ लस्कर लेकर पहुंच गया, HDM कारले में, और HDM कारले में पहुंचे तो उन्होंने कह दिया, अक्साब समय समाप्त हो गया है, और आ और यह समध्दे की बात नहीं है, मुध्दे की बात अब आती है, कुछ दिन पहले एक अभाह हो ली थी, कि जो तरह दिस सिंदिया, मुक्हमंत्री पत के चेहरे हो सकते हैं, अब चुकि मुक्हमंत्री पत के चेहरा बड़ा मामला था क्गником के बडए नहीं सकते था, और कॉ विल नोट गेट इंटर इंटू आपकी कोई वी जू है यह चर्चा में हम आप से सामिल लेंगे हैं कि पार्टी को जो कुछ भी डिसेशन करना है उसके लिए जो कुछ उप्योगत होगा वह डिसेशन करेंगी पार्टी मगर यह जो है मैटर है ना तो हम मीडिया से कभी करेंगे तीज अब प्रवारी भी हैं तो आप पूरे मद्द प्रदेश को देख रहे हैं यह मांग जो अगर प्रशन आपका जो हमारा पार्टी का मामना है उसने हम आपसे ज्यायर में चर्चा कोई चर्चा नहीं करेंगे डीपक बावर या जी तो बिलकुल बात करने ही त यार नहीं थे जैसे ही उनसे का कि CM बना देजी तो वह हमसे ही पूछने लगे हमको ही कहने लगे कि मीडिया से कॉंगर BGP के लोग अक्सर यह पुछवाती रहती हैं बयान कराती रहती है और आखरी आखरी मुनों ने कह दिया किस मुद्दे पर हम कभी BGP से बात ही नहीं क कि पार्टी में खासकर कॉंग्रेस पार्टी में परंपरा है कि जब बिधायक बन जाएंगे तो वह चुनेंगे कि कोन मुक्हमंत्री होगा खेर जो भी है अपनी अलग की बात है फिर दोबारा के पी सिंह आ जाती है दोबारा और इस मामले में अरुन यादप का बयान है अ आप सरकार बनवा दो फिर जिसको चाहो आप बनवा दो तो आप सरकार बनाने के लिए किसी चेरे को क्यों नहीं चुल लेते कॉंग्रेस की जो परंपरा है वो सामुहिक विचारदारा का है हर समाज को साथ लेके चुनाव मैदान उतर दो तो किसी के नाम पर आपत्ती नही लेकिन कॉंग्रेस की एक परंपरा है उस परंपरा में ही काम होता है यदि राहुल गांदी जी कल अरुनियादर जी के नाम बाबरिया जी करते हैं हमाई लिए वो ठीक है अधारा में चेहरा आएगा प्रकट होके चुनाओ जीसने के बाद बहुत बहुत दन्नेवाद है चलिए उनकी अपनी मजबूरी रही होगी वह हम भी देख रहते हैं वहराल यह है कि जितना पांच साथ मिट में हम जो समझे उसके हिसाब से सिंधिया की राहे बहुत आसान न उसमें राजनेता अपने अपने आकड़े लगा रहे थे कोई कह रहा तक 20,000 लोग भी थे अब कहने की बाते हैं कोई बात नहीं है पर अगर यह 20,000 है तो बीजी पी के लिए चुनाओती होगी क्योंकि छहतारी को भी जो है फॉर्म बर रहे हैं तो उनकी तो सरकार है और मा पेज प्रवारी का उपर ओडिंग लगा है और यह बहुत सारी जनता दिख रहे हैं मंच पर कुछ बड़े बड़े नेता दिख रहे हैं यह भारती जनता पार्टी का एक नया कॉंसेप्ट है और हम इसकी बड़ी तारीब करते हैं क्योंकि अकसर हम कहते रहते हैं कॉंग्र करता थे जो पेज प्रमुक की तोर पर आये थे अब ये पेज प्रमुक का मामला कह जा रहा है इसको लेकर बात करते हैं और ये पूरे ख़बर में सिर्फ यही चीज गंबीरता वाली है इसके अलाब कोई गंबीर चीज नहीं है ये है कि ये भारती जनता पार्टी की जो उसरे पेज में साथ इस तरह से लोग होती है तो एक व्यक्ति को तीस लोगों को समालना बहुत आसान होता है क्योंकि वो इन तीस लोगों के बारे में अच्छी तरह से जानता है कि उनकी मान सकता क्या है वो कैसे मानेंगे किस दल के हैं किस दल में रहे हैं और भी सारी तो निचले इस तर पर इस से जादा साइध ही कभी कोई हिंदोस्तान के इतियास में पार्टियां गई हो और अगर ये मामला था तो जिस तरह से ये कारिकरम किया गया वो अपने आप में बहुत बड़ा कारिकरम था और इतने लोगों की बैठकें भी बहुत कम होती थी और इ प्रवाद जासाब, ग्रह मंत्री वुपेन सिंग जी, रामपाल सिंग जी, गौरी संकर बिसेज जी और बाई सावयादब भी मंच पर थी और बाई सावयादब के अलाबा कॉंग्रिस स्याइश सांशत पिर्निदी, डॉक्टर के पी अधब भी थे इसके अलाबा भी बहु और आज अगर लडाई में खड़ी हुई है, तो उसमें अर्विन बदोरिया जो प्रवारी बनाएगा उनका बड़ा योगदान है, उन्होंने पार्टी में नकिवल कसावट लाई, बलकि इस इस इस्तिती में लाके खड़ा कर दिया, कि चुनाओ को तो टसल का कर दिया, ख पार्टी का कारी करम था, और इस से जादा कि हम लोग भी गुंजाश नहीं रखते, पर पार्टी की लोगों की तरफ से कुछ वीडियो अंदर से आए हैं, और इन वीडियों ने हल्ला मचा रखा है, तो पहले हम आपको बाई साहब का बयान बताते हैं, इस बयान ने लोग अपने प्रत्यासी को बोलती हुए देख रहे थी, क्योंकि अभी तक राव उपनी बात कहते थे, चाये जला पंचात के चुनाव रहे हो, चाये मन्डियों के रहे हो, चाये दूसरे रहे हो, भले ही बाई साहब चुनाव लड़ती रही हो, मगर जब भी बात करने की नौब तो टूटे-फूटे सब्द निकले वो बहुत जादा मायने नहीं थे बगर उनकी इस भाव ने उनके बिलग-बिलग कर रोने की चीजों ने नकिवल मंच को गमगीन कर दिया बलकि पूरे सदन में पूरे पांडाल में सननाटा मचा दिया और उनके बाद बहुत जादा नहीं बोल पाई मुखमंत्री और दूसरी लोगों ने उनको ढांडास बनाया और उनको उनके स्थान पर बिठाया और ये स्वभाविक भी है इतनी बड़ी तरासदी उनके जीवन की है और उसके बाद पूरी राजनितिक बिरासत को अपने कंदे पर लेकर आगर आगे बढ़ रही है तो ये बड़ा ही गंभीर विशा है और उनकी इस हिम्मत को अमदाद देते हैं कि जिसने कभी मंच फेस ना किया हो कभी बैठी ना हो वो मंच पर हैं उस बिरासत को आगे देखा जाता है इस खबर का ये सबसे मारमिक पहलू था और इस चुनाओ का ये बड़ा दिसानिर्देश या दिसात्य करने वाला मामला भी होगा क्योंकि साहनभूती अगर किसी के साथ है तो वो बाई-साव यादब के ही साथ है क्योंकि कॉंग्रेस जिस बजे से आत्वना का मामला नहीं है जबकि बीजी पीस मामले में थोड़ी सी आंगे है अब चलिए साब खबर का आपको बिल्कुल समापन करने से पहले बयान सुनाते हैं 34 मिनिट के 34 सेकंड के शमा कीजिए बयान को पहले गंबीरता से सुन लीजिए इसके बाद मैं अपनी बात कर भान है भारती जनता पार्टी के प्रदेश अर्जक्त बाकि आप खुछ सुनिए और वो रावन की लंका को आग लगाने विवीशन बनके हाई आपकर केपी यादा जी आपने सुन लिया ये वीडियो बाइरल हुआ है हम इसकी सतता की कोई बात नहीं कर रहा है कोई गारंटी नहीं ले रहे और नहीं इसको प्रमाने कोने की बात कर रहे है मगर अगर ये सही है तो तो मुद्ध भूत खराब है बहुत संबेदन सील है और ये मामला यहीं नहीं रुखेगा क्योंकि एक दिन पहले भारती जिन्ता पार्टी के कारले में के पी याद आपको हाथ हो आत लिया गया था मंच पर मुख्मंत्री उनके बारे में अच्छी अच्छी बात कर रहे थे मंच पर ही नहीं जब हवाई आट से वो जा रहे थे हलिकॉप्टर से जा रहे थे कि अब भी हमने उनसे पूछा कि जो बगाबत हुए और के पी सिंग उनके पास आएं तो मुख्मंत्री का सदा हुआ लहजा भी सुन लीजिए इसके बाद इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं यह बात सच है कि अच्छे लोग जो विकास के पक्षधर है जो जनता के कल्यान के पक्षधर है ऐसे लोग भारती जनता पारिटी में आ रहे हमारे साथी के पी आदव जी भी त्याकि वह प्तिष्ठित परिवार प्तिष्ठित व्यक्ति उनकी अपनी तीम समर्थक उनको ल जनता के कल्यान का है ऐसे मित्र भारती जनता पार्टी ना रहे हैं उनका स्वागत है तो सीम कह रहा है कि के पी आदव अच्छे व्यक्ति हैं और जनता के विकास में विश्वास रखती हैं इसलिए ऐसे अच्छे व्यक्तियों का भारती जनता पार्टी में खुले दिल से स जब बता में उपेक्षित पात्र माना गया है, निंदनीय पात्र माना गया है, साइधी कोई नाम हो जिस वो बिवीशन के नाम से जाना जाता हो या बिवीशन को कभी भी आदर या सम्मान के साथ देखा गया हो, अपने लोगों के साथ भेद करने वाले या उनको नुकसान प बड़े पोश्टों पर हैं आप से बड़ी संजीदगी की बात के उम्मीद लोगों को रहती है ऐसे मैं आप अपने घर में आए महमान को कुछ घंटे पहले ही आपके हां आने की बात कर रहे हैं पूरे मंच के द्वारा उनका स्वागत किया जा रहा है उस व्यक्ति के बारे म में आप बता रहे हैं कि बिवीशन है उनको बिवीशन की संग्या दी गई है हलाकि नंद कुमार सिंग चोहान के बारे में एक बात जरूर समझ लेना चाहिए कि उनकी दमाग से चीज़ा नहीं बनती ये पहली बार भी नहीं हुगा बोलते बोलते वो क्या बोल जाया उनको खुद भी पता नहीं रहता और हाला कि इस मामले में भी ऐसा ही हुआ था बगर कॉंग्रेस इसको छोड़ने की स्थिति में नहीं है और आपने पूरा बयान सुना उस बयान में उनको भी साइद एहसास हो गया कि वो क्या कह गए जैसे ही उन्होंने अपनी बात खत्म की वि पुंजास है नहीं है उसमें पर उन्होंने इतना जरूल किया कि जैसे ही उनको ये समझ में आया विसे ही बदल दिया सीधे बाई साब के बारे में बात करने लगे मगर राजनीती में अगर आप बड़े पत पर हैं सिखर पर बैठे हैं तो जबान और मर्यादाओं को आपक करने वाली बात है नमस्कार